हेलो दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. ये है yamaha का Ray Z R one twenty five B S six. Ray Z R में पांच वेरिएंट आते हैं, नौ कलर का ऑप्शन मिलता है। ये है इसका cyan Blue colour और ये है इसके कलर ऑप्शन। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। दोस्तों इस स्कूटर पर तीन हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये का डिस्काउंट चल रहा है अगर आप इसको बुक करते हैं तो। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर आपको विंडशील्ड ग्लास मिल जाता है जिसके ऊपर ब्लू कोर का स्टिकर दिया गया है। यहाँ पर आपको टी शेप में एलईडी डीआरएल मिल जाती है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले, और इसके एप्रन के ऊपर दोनों साइड में आपको yamaha का लोगो मिल जाता है व्हाइट कलर के स्टिकर के साथ। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिलता है और इसके फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है पैंतीस वाट के बल्ब के साथ। और यहाँ से आप इसकी साइड प्रोफाइल को देख सकते हो। यहाँ पर आपको yamaha का लोगो देखने को मिल जाता है जो कि इसके मैट ब्लैक फिनिश के ऊपर दिया गया है। यहाँ पर यूबीएस का लोगो मिल जाता है। इस स्कूटर में आपको 190 mm डायमीटर के साथ यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं, आगे और पीछे की। और यहाँ पर आपको नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है। इसके फ्रंट पे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। जैसा कि मैं यहाँ से इसकी चाबी को ऑन कर देता हूँ तो यहाँ से आप इसकी डिस्प्ले को देख सकते हो। यहाँ पर auto mode indication light, engine malfunction indication light, main headlight indication light, turn signal indication light, और यहाँ पर आपको बटन मिल जाती है इस मीटर कंसोल को एडजस्ट करने के लिए। और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग, और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग, और यहाँ पर आपको किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग, और ऊपर की साइड में आपको आरपीएम की रीडिंग देखने को मिल जाती है। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको yamaha का लोगो मिल जाता है। इसके साइड मिरर भी काफी यूनिक डिजाइन के देखने को मिल जाते हैं जो कि ब्लैक मैट फिनिश में दिए गए हैं। यहाँ पर स्विचेस की बात करें तो काफी अच्छी क्वालिटी के स्विच मिल जाते हैं, low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच। यहाँ पर आपको ऑटो मोड का स्विच मिल जाता है, नीचे आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अब इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो डिजाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको cyan Blue और मैट ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है इस स्कूटर में। यहाँ पर yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है, लोगो मिल जाता है और इसमें आपको 145 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। 99 केजी इसका कर्व वेट है टोटल। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। इसके ग्राफिक्स की जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है। यहाँ पर आपको Ray ZR का लोगो और यहाँ पर 125 का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है इसके पैनल पर। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो। इसके ऊपर जो प्लेट है वो आपको फाइबर वाली मिल जाती है, मेटल की नहीं है। अब बात करते हैं इसकी सीट की क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको सीट की जो क्वालिटी है वो काफ़ी प्रीमियम मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है। और इसके पीछे की साइड में आपको मिल जाता है एक ब्लैक मैट फिनिश में ग्रैब हैंडल, और इसके पीछे की जो टेल लैम्प की जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है, जो कि बल्ब वाली मिल जाती है। और यहाँ पर आपको साइड में इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले, जो कि शार्प टाइप के दिए गए हैं। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से भी आप इसकी पीछे वाले लुक को देख सकते हो, जो कि काफ़ी यूनिक सी डिज़ाइन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसका कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ भी आपको सेम ग्राफिक्स और स्टिकर देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो है किक स्टार्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसका रियर वाला जो टायर साइज है वो 100 बाई 90 सेक्शन का दिया गया है। इसमें 10 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक दी गई है और यहाँ पर आपको यूनिट स्विंग टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके रियर की साइड में। अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो यहाँ पर आपको 125 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पी एस की, 6500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 9.7 एनएम का, 5000 आरपीएम पर। इसके एडिशनल फीचर्स हैं stop and start system, smart motor generator system, side stand engine cut off switch, position light और ये है इसके एडिशनल फीचर्स। और यहाँ पर आपको मिल जाता है एडजस्टेबल फुटरेस्ट और साइड स्टैंड और मैन स्टैंड। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लेग स्पेस एरिया भी काफ़ी बड़ा दिया गया है। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। और यहाँ से आप इसके की पॉइंट को देख सकते हो और यहीं से आप इसके बूट स्पेस को ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों अब मैं इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं इसके बूट स्पेस को आपको दिखा देता हूँ। तो इस स्कूटर में आपको किस टाइप का बूट स्पेस मिलता है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसका बूट स्पेस। इसमें आपको 21 लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है, जो कि काफ़ी बड़ा बूट स्पेस दिया गया है। और यहाँ पर आपको 5.2 लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है फ्यूल टैंक की। और यहाँ से आप इसके टूल बॉक्स की किट को देख सकते हो, जो कि इसकी सीट के नीचे की साइड में दिया गया है। और दोस्तों यहाँ से इसकी जो सीट है वो भी काफ़ी चौड़ी दी गई है। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का आपको साउंड सुना देता हूँ। तो हम स्कूटर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि स्कूटर जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आप दोस्तों आप यहाँ से इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। जैसा कि इसका जो इंजन है वो काफी स्मूथ है और काफी रिफाइंड इंजन है। तो अब मैं बात करूँ इस स्कूटर के माइलेज के बारे में, तो इस स्कूटर में आपको 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं इसके प्राइस की, तो दोस्तों Yamaha Ray disc variant की ऑन रोड कीमत है तिरानवे हजार छह सौ बासठ रुपये। जैसा कि दोस्तों इस स्कूटर पर अभी फिलहाल में तीन हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये का डिस्काउंट चल रहा है। अगर ये आप इस डिस्काउंट को लेते हैं तो ये आपको ऑन रोड मिल जाएगा नवासी हज़ार सात सौ छियासी रुपये का। तो दोस्तों ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है तनुष्का ऑटो Yamaha Madhyamgram Kolkata showroom की। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का On Road Price रिप्लाई करके बता दूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे Dev Mtr चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, क्योंकि मैं ऐसे ही बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो।